हेलो केट्स इस अउनी चोबन पुत्रा फ्रॉम अक्षर स्कूल तोड़े वे लेर्निंग ओफ चेप्टर नबर 10 ग्रैनी गाडन फ्रॉम ग्रामर टेक्सबुक नाव सी बेटा बेटा यहां पे जो एक आपको बोई दिख रहा ना यलो कलर का टीशिट पेन है वो उसका नम क् अच्छा लगता था जिससे आपको भी आपके दादी को मिलना अच्छा लगता है राईट घर के पीछ से क्या है यह बहुत बड़ा गाडन है तो garden in Pico's favorite part of granny's house जो garden है तो सिमें क्या है Pico का favorite part है कापर एक granny का जो घर है उसमें garden में पूरा एक हुवार पार्ट होता है वो किसका है Pico का favorite part है garden क्यों कि Pico को garden बहुत ही अच्छा लगता था पिकोको उसकी दादी का घर तो बहुत ही अच्छा ही लगता ता पर उसके घर का एक पार्ट इन दे सेंस उसका गाडन उसकी दादी का गाडन बहुत ही अच्छा लगता था पिकोको डेर आर मेनी काइट प्लांट इन गğl क्रेणी के गाडन में बहुत सारे टाइपस के डिफ्रन डिफ्रन तरक के प्लांट सेंद इर आर वेजिटेबल्स अंद पीनेच वाँबे कौन-कौन से वेजिटेबल्स है रेडिस अंद स्पिनेच तो गाडन और इस में एक मैंगो ती भी है, it has sweet and juicy mangoes, वो mango tree है, उसमें बहुत ही सारे अच्छिस से प्यारे से juicy मिठ्य मिठ्य से mangoes होते हैं, This year, Granny planted red roses at one end of her garden, इस बार क्या किया? Granny उसकी चु दादी का ने हमे, उसने क्या किया? Plant की, कौन सा plant रे किया? एक red roses का किया और कहां पार किया? OLED roses कीया है, एक साइड yellow sunflowers कीया है पिको helps granny by watering the plants, पिको उसकी दादी को कैसे help करता था, plants को watering, पानी पिला के, he also washed the vegetables, after granny packs them out of the ground, जब उसकी दादी, ground में से vegetables निकलते हैं, उसके बाद वो क्या करते हैं, वो vegetables को wash भी करता है, like अगर हम कोई भी ताजा ताजा सा fruit या vegetable निकालेंगे plant में से, तो हमें भी wash करके खाएंगे, वैसे जब उसकी दादी निकलती थी, कोई भी vegetable, तो उसको wash करने में उसकी help करता था, कौन करता था, पिको करता था, बेटा, इस पे कौन, कौन से vegetables is, spinach and radish, mango tree है, फिर mango tree, mangoes कैसे व और एक साइट, yellow sun flowers का plant करेगी, राइट, तो बेटा, यहां तक किसी को भी कुछ भी डाउट है, ताब मुचे message कर सकते हो, राइट, thank you, have a nice day,